आज आपके साथ हम जिस modak ki recipe share कर रहे हैं ना, ये जितना खूबसूरत दिख रहा है, इससे कहीं ज़्यादा ये खाने में भी टेस्टी है। और ख़ास बात यह है कि ये बनाने में बहुत ही आसान है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये recipe थोड़ी सी भी पसंद आएगी ना, तो वीडियो को लाइक और शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और जैसा कि गणपति बप्पा आ ही चुके हैं, तो आप उनके bhog के लिए डेफिनेटली ये मोदक बना सकते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही ज़्यादा आसान भी है और दिखने में तो भाई बहुत ही सुंदर लग रहा है। तो चलिए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने लेना है दूध, जो कि हमने ये 125 ml के जितना लिया है। आप इसमें कच्चा दूध ले सकते हैं या पका हुआ, जैसा भी हो। बस आप मेज़रमेंट का ध्यान रखिएगा, ये एकदम परफेक्ट बनेगा। और बहुत ज़्यादा ना इसमें कोई तामझाम नहीं है कि आप इसे बना नहीं पाएंगे, बहुत ईजिली बना पाएंगे। एक छोटी चम्मच देसी घी हमने डाल दिया है। गैस की फ्लेम हमने ऑन रखी हुई है, इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे। फिर हम इसमें डाल देते हैं 150 ग्राम के जितना मिल्क पाउडर। तो ये सारी चीज़ें ना आप किसी कटोरी या कप से भी कर सकते हैं। तो जैसे अगर कटोरी से कर रहे हैं तो दूध आपको थोड़ा लेना है, उससे ज़्यादा आपको मिल्क पाउडर लेना है, मतलब थोड़ा ही ज़्यादा। जैसे हाफ कटोरी दूध ले रहे हैं तो एक कटोरी मिल्क पाउडर। तो अब इन सारी चीज़ों को धीमी आंच पर बढ़िया से इस तरीके से मिक्स करते रहेंगे। अगर आप मिक्स नहीं कर पा रहे हो तो गैस की फ्लेम को बंद कर दीजिएगा, पहले मिक्स कर लीजिएगा ताकि कोई लम्स वगैरह ना पड़े, क्योंकि मिल्क पाउडर में लम्स पड़ जाते हैं। और इस तरीके से इसको चलाते रहेंगे जब तक कि ये मावा नहीं बन जाता है। और आप देख सकते हैं ना, इसको बनाने के लिए किसी मोटी ही बॉटम या मोटी तली की कढ़ाई, पैन जो भी आपने वही इस्तेमाल कीजिएगा, नहीं तो ये जलने लगता है और अच्छे से बनता भी नहीं है। फिर जब आप इसे बनाएंगे ना तो ये एकदम गीला सा हो जाएगा बाद में। और जब मोटे तली का बर्तन इस्तेमाल करते हैं तो बहुत ही परफेक्टली ये मावा बन चुका है, देख सकते हैं ना। तो मिल्क पाउडर का बहुत ही इंस्टेंट मावा हमारा बन चुका है। और इस तरीके से बिल्कुल आप इसको जलाइएगा नहीं, मीडियम फ्लेम पर ही हमने इसको रखा हुआ था और तकरीबन 7 से 8 मिनट का टाइम लग गया है। और हमारा मावा बिल्कुल वाइट बना हुआ है, कहीं से जला नहीं है, कोई कलर चेंज नहीं है। तो अब इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे हम पूरी तरीके से ठंडा करेंगे। ध्यान रखिएगा ये गर्म बिल्कुल नहीं होना चाहिए। देखिए एकदम अच्छा ये ठंडा हो चुका है। 1 घंटे के लिए मैंने इसको छोड़ दिया था ऐसे ही। तो अब इस टाइम पे हम इसमें ऐड कर देते हैं चीनी का पाउडर। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा इसमें मैनेज कर सकते हैं, क्योंकि जो मिल्क पाउडर होता है वो भी मीठा होता ही है। तो यहाँ पर मैंने जितना मिल्क पाउडर लिया हुआ था ना, उतना ही मैंने उसी के हिसाब से मैंने इसमें चीनी का पाउडर ऐड किया है। और अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स करके एक डो फॉर्म बना लेते हैं इसका। ध्यान रखिएगा ये बिल्कुल भी गर्म पे इसको मत कीजिएगा, नहीं तो चीनी जब इसमें आप गर्म पे मिलाएंगे ना तो ये मेल्ट होगी, फिर आपका ये जो डो है वो एकदम गीला हो जाएगा। तो देखिए बिल्कुल हमारा इसका जो आटे की तरह डो है वो लग चुका है। तो अब यहाँ पर थोड़े से हमने कटे हुए कुछ ड्राई फ्रूट ले लिए हुए हैं, जिसमें हमने काजू और बादाम लिया है बस।
आज में आप इसमें बहुत सारी चीज़ें ले सकते हैं, जैसे किशमिश वगैरह, पिस्ता, चिरौंजी, ये सब भी डाल सकते हैं। दो चम्मच इसमें डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि सूखा नारियल का बुरादा मिलता है मार्केट में ना वो, या फिर आप घर में लाके उसको ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। और अब थोड़ा सा पोर्शन लेंगे इस डो का, मिल्क पाउडर जो हमने मावा बनाया है ना, इस मावे का थोड़ा सा डो लेंगे और इसमें जो हमने ड्राई फ्रूट और ये डेसिकेटेड कोकोनट लिया है ना, इसमें अच्छे से इसको मिक्स कर देंगे। तो इसकी वजह से क्या होता है, काफ़ी अच्छे से बाइंडिंग देखिए हो जाती है, वरना फिर ये खाली ड्राई फ्रूट रहेंगे और नारियल ही रहेगा तो ऐसे बिखरे रहेंगे ना, तो वो अच्छा नहीं हो पाता है। तो जब थोड़ा सा ये पोर्शन ले लेंगे मावे का, तो इसी तरीके से सेम आप चाहें तो जो दूध का मावा होता है ना, उससे भी बना सकते हैं। मिक्स करने के बाद इसकी हम छोटी छोटी सी गोलियाँ बना लेते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मोदक की और भी रेसिपीज़ देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर कई तरीके की मोदक हमने डाले हुए हैं, तो चैनल पर जाकर आप चेकआउट कर सकते हैं। मोदक की बहुत सारी रेसिपीज़ हमने ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड करी हुई है, तो अगर आपको देखना है तो आप चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं। और यहाँ ये मैंने मोदक बनाने का सांचा ले लिया है, इसको मोल्ड भी बोलते हैं और ये ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं से भी आप परचेज़ कर सकते हैं, बहुत ही ईजिली आपको मिल जाएगा और बहुत ज़्यादा महंगा नहीं मिलता है कि मैंने ऑफलाइन ही लिया था तो मुझे ये चालीस रुपये का पड़ा था। तो अब इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा घी लगा लेते हैं। घी लगाने से क्या होता है ना, ये बहुत ही अच्छे से निकल कर आते हैं, बिल्कुल भी चिपकते नहीं हैं। तो चलिए अब हमने घी लगा लिया है, बहुत ज़्यादा भी और बार बार भी आपको लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो थोड़ा सा पोर्शन हम लेते हैं मावे का और उसको काफ़ी अच्छे से इसकी कैविटी बना लेते हैं इसमें और अच्छे से चिपका देते हैं अंदर की तरफ। थोड़ा सा बीच में आप होल कर दीजिएगा क्योंकि हमें जो गोलियां ड्राई फ्रूट की बनाई हैं वो भी तो स्टफ़ करनी होंगी ना। और ये वाला मोदक सच में बहुत आसान है, बहुत ही इंस्टेंट है, तो आप इसे भोग के लिए बना सकते हैं क्योंकि इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि आप भोग के लिए नहीं बना सकते हैं। और फिर आपको क्या करना है ना, फिर मावे का पोर्शन ऊपर से इसमें फिर से स्टफ़ करना है और इसको काफ़ी अच्छे से आप प्रेस कीजिएगा, बहुत ही अच्छे से इसको दबा कर भरिएगा जिससे कि प्रॉपर अच्छे से इसका शेप आ सके, इसकी डिज़ाइन बहुत ही अच्छे से आ सके जो भी आपके मोल्ड में होगी। और ये देखिए इस तरीके से जब आप थोड़ा घी लगाएंगे, थोड़ा प्रेस करेंगे, डिज़ाइन बहुत ही प्यारी सी निकल कर आती है। और फाइनली ये लीजिए, कितना गज़ब का बहुत ही खूबसूरत हमारा मोदक बन चुका है ना, जो कि लुकिंग तो बहुत ही ज़बरदस्त लग रही है और टेस्ट तो कितना शानदार होगा ये आप सभी समझ ही सकते हैं, क्योंकि मिल्क पाउडर वगैरह है तो बहुत ही मस्त लगता है खाने में। और इस तरीके का भोग भला किसे नहीं पसंद आएगा। बहुत ही आसान है इसे बनाना, तो बहुत ही इंस्टेंट ये बन जाता है। तो देख सकते हैं ना कितना ये सुंदर लग रहा है। तो जब भी आपके पास टाइम की कमी हो या फिर आप मावा बनाने के लिए आप तैयार नहीं हो ना, तो इस तरीके से बहुत ही इंस्टेंट मावा बनाकर और ये बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही टेस्टी सा दिखने वाला मोदक आप बना सकते हैं। तो चलिए अब इसकी थोड़ी सी लुकिंग को भी काफ़ी अच्छा कर देते हैं। बाकी आप चाहें तो आप इसको ऐसे भी मतलब चढ़ा सकते हैं भोग के लिए और या फिर खा सकते हैं। बाकी अगर आप भोग के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी सी मेहनत तो और आपको कर लेनी चाहिए। तो यहाँ पर मैंने कुछ केसर के धागे थोड़े से पानी की ड्रॉप में भिगा कर रख दिया था, इससे कलर बहुत ही प्यारा आ जाता है। ये टोटली ऑप्शनल है, कलर बेहद खूबसूरत लगता है।
तो जब कोई चीज़ आप इतनी मेहनत से बना रहे हैं तो थोड़ा सा उसको और प्रेजेंटेबल बना ही सकते हैं ना। तो थोड़ी सी ड्रॉप इसके ऊपर गिरा देते हैं इस तरीके से और देख सकते हैं कितना ये सुंदर लग रहा है। और जो ये केसर के धागे हमने इसमें डाले थे ना, ये भी फूल चुके हैं तो इसको भी ऐसे चिपका देते हैं। फिर यहाँ पर थोड़ी सी मैंने पिस्ता की कतरन रखी हुई है तो उसको भी एक एक करके हम लगा देंगे। बहुत ज़्यादा इसमें हम कोई सजावट नहीं करने वाले हैं, थोड़ा सा यूनिक और थोड़ा सा अच्छा दिखना चाहिए ना। तो ये लीजिए, पिस्ता की एक कतरन पतली सी हमने इसमें लगा दी है और थोड़े से गुलाब के फूल रखे हुए थे तो उसके जो पेटल्स होते हैं ना, उसको मैंने एकदम छोटा सा तोड़ के और उसको भी चिपका दिया है, जो कि बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। और अब इसका फाइनल कलर देखिए, फाइनल कलर क्या है, इसका लुक देखिए। क्या मस्त लग रहा है ना। तो ये मोदक आप किसी को देते हैं अगर खाने के लिए भी, भोग के लिए भी अगर चढ़ाते हैं ना, तो सबसे अलग आपका मोदक दिखने वाला है, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। यकीन मानिए ये मोदक सच में बहुत प्यारा लग रहा है देखने में, खाने में इसका टेस्ट बहुत अच्छा है। मोदक की और भी रेसिपीज़ हमारे चैनल पर पहले से अपलोड है, तो इंटरेस्टेड हो तो आप चैनल पर चेकआउट कर सकते हैं और ये recipe ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो हमारे वीडियो को लाइक और शेयर और हाँ, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिएगा। तो फाइनली ये मोदक को मैंने भोग वाली थाली पे रख लिया है और अब ये हम ले चलते हैं मंदिर में, क्योंकि वहाँ हमारी मम्मी पहले से बैठी हुई हैं पूजा करने के लिए, तो ये हम उन्हें देकर आते हैं। तो भोग हमारा मतलब ये मोदक जो है भोग के लिए बिल्कुल परफेक्ट, बहुत ही खूबसूरत तरीके से बनकर तैयार है। तो आप इसको ट्राई कीजिएगा, फीडबैक शेयर कीजिएगा और हम मिलते हैं अपनी एक और नई इंटरेस्टिंग recipe के साथ। तब तक के लिए बाय बाय और हाँ, ganeshchaturthi की ढेर सारी शुभकामनाएं।